तो my dear student, आज के इस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड ईयर के BA 5th semester के हिस्ट्री यानी कि prachin etihas के पूरे के पूरे सिलेबस और मोस्ट इम्पॉर्टेंट topics के बारे में कि BA 5th semester में जो प्रश्न आएंगे इतिहास में वो कहाँ कहाँ से पूछे जाएंगे और कौन से topics हैं जहाँ से प्रश्न आएंगे आपकी परीक्षा में, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। ठीक है, वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, पूरी जानकारी मिलेगी। और ये आपको मालूम भी होना चाहिए कि 5th semester में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होंगे। ठीक है, फर्स्ट पेपर, सेकेंड पेपर। तो इसी तरह prachin etihas के भी दो पेपर होंगे, पहला पेपर, दूसरा पेपर। तो आज की इस वीडियो हम सेकेंड पेपर का सिलेबस कवर कर रहे हैं। कौन सा? सेकेंड पेपर का सिलेबस कवर कर रहे हैं। ठीक है, तो चलिए अब आते हैं सिलेबस और मोस्ट इंपॉर्टेंट topics की ओर। ठीक है, जितने भी सब्जेक्ट हैं 8 यूनिट में डिवाइड हैं, इन्हीं को आप लोग चैप्टर बोल सकते हैं, इन्हीं को आप लोग topics बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा जो यूनिट है इन्हीं 8 यूनिट से जुड़े प्रश्न परीक्षा पूछे जाते हैं। और ये पूरे के पूरे 8 यूनिट जो पूरा पूरा सिलेबस है, topics, ये इंग्लिश में है, लेकिन आप अच्छे से समझ सकें, हम आपको अच्छे से समझा सकें, इसलिए इस पूरे सिलेबस को मैंने हिंदी में कन्वर्ट कर लिया है। तो हम आपको हिंदी में जो सिलेबस मतलब किसको कन्वर्ट किया उसकी ओर ले चलते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट यूनिट पहले हम कवर करेंगे कि फर्स्ट यूनिट में कहाँ कहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, उसके बाद सेकेंड, थर्ड और इसी तरह सारे यूनिट कवर कराएंगे। मेन मुद्दा ये है, जैसे कि हिस्ट्री तो prachin etihas तो बे-, भाई BA 1st semester में भी है, तो BA 1st semester आपको दूसरा सिलेबस है, दूसरे topic से जुड़े क्वेश्चन आएंगे। इसी तरह सेकेंड सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर में भी prachin etihas है, लेकिन उसमें दो दूसरा सिलेबस है, उसमें दूसरे topic से जुड़े क्वेश्चन आएंगे। इसी तरह BA 5th semester में कौन से topic से संबंधित प्रश्न बनेंगे वो हम आपको जानकारी दे रहे हैं, तो ध्यानपूर्वक वीडियो को देखते रहिएगा। हाँ, पहला यूनिट से आएंगे क्वेश्चन पुरातत्व और अन्य विज्ञानों में इसका क्या संबंध है। ठीक है, तो पुरातत्व पहले जान लीजिए। तो पुरातत्व जो है वो आ, ध्यान से सुन लीजिएगा, भौतिक अवशेष हैं। ठीक है, इसके माध्यम से प्राचीन और इसके माध्यम से प्राचीन और हाल के मानव के अतीत के बारे में अध्ययन और जानकारी मिलती है। ठीक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत सारे पुरातत्व हैं जिनकी जो भौतिक अवशेष होते हैं। ठीक है, बड़े-बड़े पत्थर होते हैं, किला होते हैं, ठीक है, और पात्र होते हैं। ठीक है, वो सब क्या है, पुरातत्व हैं। और अन्य विज्ञानों में इसका क्या संबंध है, मतलब कि अन्य विज्ञान का मतलब कि राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र, मानव शास्त्र, अर्थशास्त्र, तो इनमें क्या संबंध है पुरातत्व का, ये आपको लिखना है। पुरातत्व का अन्य विज्ञान यानी राजनीति, मानव, ठीक है, मानव शास्त्र, समाजशास्त्र, ठीक है, इतिहास, इनमें क्या संबंध है आपको लिखना है। ये महत्वपूर्ण टॉपिक्स यहाँ से प्रश्न बनेंगे। भारत में पुरातत्व के अध्ययन की शुरुआत पुरातात्विक उत्खनन के तरीके बताइए, यानी कि भारत में जो पुरातत्व का अध्ययन की जो शुरुआत है वो कैसे हुई है उसके बारे में प्रश्न आएगा फर्स्ट यूनिट से जुड़े। तो दो तीन क्वेश्चन आपको फर्स्ट यूनिट से जुड़े मिलेंगे जो मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिए हैं, ठीक है। अब आएंगे हम नेक्स्ट यूनिट की ओर। नेक्स्ट यूनिट में आप लोगों को यानी सेकेंड यूनिट में प्रागैतिहासिक एवं आद्य इतिहास की अवधारणा के बारे में प्रश्न बनेंगे। तो इसमें से एक टॉपिक से इम्पॉर्टेंट है प्रागैतिहासिक, यहाँ से प्रश्न बनेंगे, इसको ध्यान रखेंगे, प्रागैतिहासिक के बारे में पढ़ लेना है। दूसरा है पाषाण युग के बारे में प्रश्न बनेंगे और भारत में इसका विस्तार कहाँ तक है, कैसे है पाषाण युग का, इसके बारे में लिखना है। और पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण काल, ठीक है, यानी कि भारत में पाषाण युग, पाषाण, पूरा पाषाण युग, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, इन सभी का विस्तार कहाँ तक है, इसके विस्तार के बारे में बताइए और इन सभी का परिचय देना है। यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ये टॉपिक्स हैं, ठीक है, पाषाण, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, नव पाषाण, इनके बारे में पढ़ लेना है, फंसेगा पक्का। ओके, अब आ जाएंगे हम थर्ड यूनिट। थर्ड यूनिट में भारत में ताम्र पाषाणिक और सॉरी भारत में ताम्र पाषाणिक संस्कृत और तांबे के भंडार के बारे में बताइए। ताम्र का मतलब ये होगा कि तांबे के बहुत सारे सामान थे जिन पे कुछ लिखा होता था पहले के समय में, जिनके बारे में जानकारी मिलती थी कि हाँ ये चीज़ यहाँ है, ये चीज़ ये है। तो वही बताया जा रहा है भारत में ताम्र पाषाण संस्कृत यानी कि जो रीति रिवाज थी और तांबे के भंडार के बारे में लिखना है, कितना बड़ा स्टोरेज था। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख नगर और विशेषता, यानी कि हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत कौन-कौन से नगर आते थे, ठीक है, उन प्रमुख नगरों के नाम प्लस उनकी क्या क्वालिटी, क्या विशेषताएं थी, क्या अच्छाई थी, उसके बारे में लिखना है। यहाँ से प्रश्न मानेंगे। उसके बाद unit number fourth, unit number fourth में आपको भारत में लोहे के साक्ष्य एवं ऐतिहासिक उपयोग, किसी चीज़ को प्रूफ करने के लिए, उदाहरण के लिए, ठीक है, प्रूफ के तौर पे वहाँ पर आपको प्रस्तुत करना होता है भारत में लोहे के साक्ष्य एवं ऐतिहासिक जो उपयोग थे, मतलब कि लोहे के कुछ ऐसे चीज़ें थी जो प्रूफ के तौर पे थी, साक्ष्य थे, उदाहरण थे, ठीक है, प्रूफ थे, एवं साथ साथ में ऐतिहासिक यानी कि पुर-, पुराने उपयोग क्या थे उसके, ठीक है, भारत में जो लो, लोहे के जो चीज़ें थी उनका उपयोग क्या था, उसके बाद उसका विकास कैसे कैसे हुआ, और साथ साथ में प्राचीन भारत में मिट्टी के बर्तन, प्राचीन भारत में मिट्टी के बर्तन हुआ करते थे, इसमें से O C P, P G W, N B P W, इन सभी के बारे में कभी-कभी प्रश्न आ जाता, लेकिन हमेशा नहीं फंसता, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है। भारत में प्र-, प्राचीन भारत में मिट्टी के बर्तन के बारे में लिखिए, ठीक है, और भारत में लोहे के साक्ष्य के बारे में बताइए, यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है। ओके, तो कुछ क्वेश्चन बनेंगे फोर्थ यूनिट से।
अब आ जाएंगे हम फिफ्थ नंबर यूनिट में। फिफ्थ नंबर यूनिट में भारत में विकास और प्रारंभिक लिपियाँ, यानी कि बहुत सारी लिपियाँ हैं, ठीक है, उन लिपियों की शुरुआत कैसे हुई और उन लिपियों का भारत में दिन प्रतिदिन विकास कैसे हुआ उसके बारे में लिखना है। और भारत के प्रमुख शिलालेख, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक से संबंधित कई सारे प्रश्न बनेंगे, तो भारत के प्रमुख शिलालेखों में अशोक का दूसरा शिलालेख, अशोक का तेरहवां शिलालेख, ये आपके टॉपिक्स में यहाँ से प्रश्न बनेंगे, ठीक है। और अगला है कि रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख, और अगला जो है वो है समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशास्ति, समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशास्ति और रुद्र, ठीक है, रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। अशोक का तेरहवां शिलालेख, अशोक का दूसरा शिला शिलालेख, ठीक है, और भारत के प्रमुख शिलालेख, ऐसे प्रश्न बनेंगे जिनको ध्यान रखना है। अगला जो है वो है कि कुमार गुप्ता का मंदसौर शिलालेख। तो ये सब आपके टॉपिक्स में यहाँ से प्रश्न बनने की पूरी उम्मीद है, जिनको आपको तैयार करना है। और इन सभी का जो उत्तर है कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उनके बारे में भी जानकारी भी हम आपको दे ही दे रहे हैं, ठीक है। अब आ जाएंगे हम यूनिट नंबर सिक्स की ओर। यूनिट नंबर सिक्स में आपको भारत में सिक्का का प्रचलन, ठीक है, सिक्के बहुत तरीके के होते थे, तांबे के सिक्के होते थे और आजकल तो आप लोग सिक्के देखते ही हैं। तो अलग-अलग टाइप के सिक्के थे जिसमें जिस समय जो सिक्का लॉन्च होता था उस समय का राजा कौन है, ठीक है, तो उस राजा की फ़ोटो बनी होती थी और उसका समय काल लिखा होता था, उसकी उपलब्धियां उसी छोटे सिक्के पे लिखी हुआ करती थी, ठीक है। तो भारत में सिक्का का प्रचलन कैसे हुआ और इसकी जो निर्माण की विधि है कैसे बनाई गई है उसको लिखना है, ये टॉपिक्स है। और अगला है कि पंचमार्क सिक्के और मौर्य सिक्का प्रणाली के बारे में बताइए। पंचमार्क सिक्का क्या थे और मौर्य सिक्का जो मौर्य सिक्का थे इनके बारे में लिखना है, ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक्स है, ठीक है। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट यूनिट की ओर। नेक्स्ट यूनिट है सेवन, इसमें इंडो ग्रीक के सिक्के, इंडो ग्रीक के सिक्के कैसे थे उनके बारे में लिखना है। आ, कुषाण का सिक्का लिखना है, गुप्ता के सिक्के यानी गुप्त वंश के सिक्के, यानी कि जो गुप्त लोग थे, गुप्ता लोग थे, उन्होंने किस प्रकार सिक्के का निर्माण कराया, कैसे प्रचलन कराया, ठीक है, इंडो ग्रीक ने कैसे कराया, कुषाण ने कैसे कराया। इसी तरह ये तीनों के तीनों जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं यहाँ से प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है। यूनिट नंबर सेवन है। अब आ जाएंगे यूनिट नंबर एट में, यानी कि लास्ट जो आपका है, इसमें इतिहास के अध्ययन में शिलालेखों एवं सिक्कों का क्या महत्व है, यानी कि इतिहास के बारे में अगर आपको जानकारी लेना है, पढ़ना है, ठीक है, ठीक है, तो उसमें आपको शिलालेख के बारे में क्या जानकारी मिलती है और सिक्कों का क्या उपयोग है इतिहास के, इतिहास में, ठीक है। तो इतिहास के अध्ययन में यानी कि पुराने समय का अगर आप इतिहास पढ़ते हैं, जानकारी लेते हैं, तो उसमें शिलालेख का क्या योगदान रहा, शिलालेख का क्या महत्व रहा है और सिक्कों का क्या महत्व रहा है पुराने समय में, ठीक है, ये आपको लिखना है एट नंबर यूनिट में, ठीक है। तो यही आठ यूनिट से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे।
और आपको इन्हीं आठों यूनिट से जो टॉपिक्स मैंने बताए हैं इनसे जुड़े प्रश्न आपको, मतलब कि ये प्रश्न ही है एक तरीके से, ठीक है, टॉपिक्स हैं, और फिर के आगे किसे कहते हैं, परिभाषा, वर्णन कीजिए, लगा दीजिए, क्वेश्चन हो गए। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन और ये टॉपिक से संबंधित प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। तो ये पूरा का पूरा जो सिलेबस है ये हिंदी में इसीलिए मैंने कन्वर्ट करके आप लोगों के समस्त पेश किया है। और अगर आप इन सभी का उत्तर जानना चाह रहे हैं तो आपको सिंपल सा बुक है तो उसमें पढ़ लीजिएगा, अगर कुछ भी नहीं है आपके पास तो इंटरनेट गूगल बाबा पर सर्च कर लीजिएगा, वहाँ पर इन सभी का उत्तर मिल जाएगा और पढ़ लीजिएगा। बाकी हमारी आने वाले दिनों में जल्दी क्वेश्चन आंसर के भी क्वेश्चन भी आएंगे महत्वपूर्ण, और उसके उत्तर भी देंगे और नोट्स भी देंगे। फिर महासंग्राम पीडीएफ चलेगी, महासंग्राम वीडियो, इसी तरह आपकी हम पूरी तैयारी कराएंगे। हमने सोचा आप लोगों के समस्त एक वीडियो प्रस्तुत कर दिया जाए, आपको जानकारी हो जाए कि हाँ हिस्ट्री के सेकेंड पेपर में कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन सकेंगे और क्या टॉपिक्स है वाकई में, ये जानकारी देना था बस। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सभी प्रकार की वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। अगर आपको नहीं समझ में आया तो दो से तीन बार कम से कम वीडियो देख लीजिएगा, आपके समझ में पूरी तरह आ जाएगा। ठीक है, जय हिंद।